हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Waseem I Khan, assistant professor, Shri Shivaji law college, Parbhani, Maharashtra, India. आज के इस लेक्चर में हम नया चैप्टर टॉट का स्टार्ट करने वाले हैं जो है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी। और इस लेक्चर में स्पेसिफिकली हम स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का बेस डिस्कस करने वाले हैं जो है केस Ryland वर्सेस fletcher. सो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। Ryland वर्सेस fletcher, इस पर्टिकुलर केस को आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। तो Ryland वर्सेस fletcher को डिस्कस करने के पहले ये जो केस है ये किस प्रिंसिपल में आती है हमको ये डिस्कस करना जरूरी है कि हमको पता है कि there are situation when a person may be liable for some harm even though he is not negligent in causing the same. General rule क्या है हमको पता है कि अगर मुझे टॉर्ट में लायबल ठहराना है तो मैंने अगर कोई रॉन्गफुल एक्ट किया, मेरा अगर एक्ट नेग्लिजेंट है तो नॉर्मली मैं टॉर्ट में लायबल होता हूं, ये जनरल रूल है। लेकिन अगर मैं केयरफुल हूं फिर भी अगर कोई टॉर्ट होता है तो मैं लायबल नहीं रहूंगा। लेकिन एक सिचुएशन ऐसी बनती है कि जहां पर अगर पर्सन कोई एक्ट कर रहा है, भले ही वो नेग्लिजेंट नहीं है, उसने केयर लिया है, फिर भी अगर किसी को इंजुरी होती है ना, तो वो पर्सन उसके अगेंस्ट में सूट फाइल करके डैमेजेस क्लेम कर सकता है और पर्सन लायबल रहेगा। सपोज मैं कोई काम कर रहा हूं, भले ही मैं केयरफुली काम कर रहा हूं, लेकिन मेरे उस काम करने की वजह से आपको कोई इंजुरी होती है तो आप मेरे अगेंस्ट में सूट फाइल कर सकते हो और मैं लायबल रहूंगा। इस लायबिलिटी को ही स्ट्रिक्ट लायबिलिटी कहा जाता है और Ryland वर्सेस fletcher ये स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का ही एक पार्ट है। There is no intention to cause the harm. अब देखिए, पर्सन का हार्म कॉज करने का, किसी को इंजोर करने का इंटेंशन भी नहीं है। दूसरा, some, some time he may even have made a positive effort to avoid the same. अब ऐसा है कि ना तो मेरा इंटेंशन है आपको इंजोर करने का, आपको कोई हार्म कॉज करने का, और मैंने कोशिश भी ये किया, मेरा काम भी मैंने ऐसा किया कि आपको इंजुरी ना हो, मैंने बहुत कोशिश किया इंजुरी को अवॉइड करने की, पॉजिटिव एफर्ट लिया मैंने कि आपको इंजुरी ना हो, फिर भी अगर आपको इंजुरी होती है तो तब भी लायबल मैं रहूंगा और इसी लायबिलिटी को स्ट्रिक्ट लायबिलिटी कहते हैं। अदरवाइज क्या है सिचुएशन, हमको पता है कि अगर मैं केयरफुली कोई काम कर रहा हूं, मेरा नेग्लिजेंट एक्ट नहीं है, तो मैं लायबल नहीं होता हूं। लेकिन स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में लायबिलिटी पर्सन की ही रहेंगी। तो rule laid down in Ryland versus Fletcher is generally known as the rule of strict liability with certain exception. तो Ryland वर्सेस fletcher में जो रूल स्टैब्लिश किया, इवॉल्व किया कोर्ट ने, उसको, अ, क्या कहते हैं, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी कहते हैं विथ अ सर्टेन एक्सेप्शन। उसके लिए कुछ एक्सेप्शन है जो आगे हम डिस्कस करेंगे। तो सिचुएशन ऐसी है कि कोई पर्सन ऐसा काम करता है जो भले ही वो केयरफुल हो, उसका इंटेंशन नहीं है किसी को हार्म कॉज करने का, फिर भी लायबिलिटी उसी की रहेगी, क्योंकि कुछ सिचुएशन ऐसी होती है, कुछ चीजें ऐसी वहां पर मौजूद है जिसकी वजह से उसकी लायबिलिटी, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होती है। अब ये Ryland वर्सेस फ्लेचर में पहली बार ये रूल को इवॉल्व किया गया, ये रूल यहीं से बना स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का। अब Ryland वर्सेस फ्लेचर में हुआ था क्या? रिलायंट था जो मिल ओनर था, जिसकी मिल थी वो मिल ओनर था, और फ्लेचर एक कोल माइन का लेजी था, मतलब उसने कोल माइन लीज पे लिए हुई थी फ्लेचर ने, ठीक है। अब यहां पर defendant constructed reservoir through independent contractor, जो रिलायंट था इस केस का जो डिफेंडेंट था उसने क्या किया, उसके मिल के लिए एक आर्टिफिशियल रिजर्वायर, जैसा कि पॉन्ड होता ना एक हाउस के जैसा बड़ा, वो उसने एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को काम दिया और उसने एक कंस्ट्रक्ट किया एक रिजर्वायर, ठीक है। अब हुआ ऐसा कि इस तरीके का रिजर्वायर था जो इमेज में दिख रहा है, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को अपॉइंट करके उसने रिजर्वायर को कंस्ट्रक्ट किया और रिजर्वायर कंस्ट्रक्ट करते हुए वो जो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को उस गड़े में कुछ ऐसे शाफ्ट मिले, कुछ ऐसे होल मिले जिसने वो होल कहां जाके मिलते थे, उस कोल माइन में जो प्लेंटिफ की कोल माइन थी। वो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने उस होल को कीचड़ से बंद कर दिया, मतलब कोई उसने केयर नहीं लिया, कीचड़ से बंद कर दिया। अब बंद करने के बाद वो रिजर्वायर तैयार हो गया। रिजर्वायर तैयार होने के बाद उसमें पानी भरा गया। तो जैसा ही पानी भरा गया, वो जो शाफ्ट थे, वो जो होल थे, वो होल के जरिए पूरा रिजर्वायर का पानी कोल माइंस में गया और कोल माइंस पूरी पानी से भर गई, जिसके वजह से प्लेंटिफ का नुकसान हो गया। जो लीज पे लिया था कोल माइन प्लेंटिफ ने, उसका नुकसान हो गया। उसने डिफेंडेंट के अगेंस्ट में सूट फाइल किया मिल ओनर के। अब मिल ओनर का कहना इस केस में यह था कि मैंने तो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को अपॉइंट किया था और इसलिए इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर लायबल है, मैं नहीं। लेकिन कोर्ट ने यह कहा कि इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को आपने अपॉइंट किया, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन किस चीज के लिए आपने अपॉइंट किया? एक आर्टिफिशियल रिजर्वायर तैयार करने के लिए। और वो आर्टिफिशियल रिजर्वायर में बहुत सारा पानी, बहुत लार्ज अमाउंट में पानी भरा जाना था कि जो कि डेंजरस चीज है। और कोर्ट ने यह कहा कि अगर कोई डेंजरस चीज कोई पर्सन अपने प्रीमाइसेस में लेकर आएगा और अगर वो उसके प्रीमाइसेस से बाहर निकल के किसी को नुकसान पहुंचाएगी तो उसकी लायबिलिटी स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होगी और इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर लायबल नहीं होगा। तो इस केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का रूल इवॉल्व करके कोर्ट ने डिफेंडेंट को, मिल ओनर को लायबल ठहराया कि बोला कि तुम इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर का बहाना लेके अपनी लायबिलिटी को अवॉइड नहीं कर सकते हो।
अब इस केस में क्या हुआ था, rule let down in this case was, इस केस में रूल जो लेट डाउन किया वो ये बोला कि the person who for his own purpose brings on his land and keeps there anything likely to do mischief it is escape, so must keep it in at his own peril. Court ने यह कहा कि जो भी पर्सन ऐसी चीज, डेंजरस चीज अपने प्रीमाइसेस में लेकर आएगा कि अगर वो प्रीमाइसेस से बाहर निकली तो किसी को नुकसान पहुंचा सकती है, तो वो उसको अपने खुद के रिस्क पे रखना पड़ेगा, वो एस्केप होगी तो लायबिलिटी उसी की होगी। वो ये नहीं कह सकता है कि मैंने इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को अपॉइंट किया था। तो ये रूल इवॉल्व करके कोर्ट ने डिफेंडेंट को लायबल ठहराया। कोर्ट ने यह कहा कि वो आर्टिफिशियल रिजर्वायर में इतना सारा पानी इकट्ठा करना ये डेंजरस चीज है, और वो इकट्ठा पानी स्केप हुआ क्योंकि वो, अ, अ, कोल माइंस में चला गया, वो स्केप हुआ, लायबिलिटी डिफेंडेंट की ही है कोर्ट ने कहा। और कोर्ट ने कहा कि defendant is liable for the loss by applying strict liability. Strict liability का रूल इवॉल्व करके कोर्ट ने उसको लायबल ठहराया डिफेंडेंट को। तो ये था स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में Ryland V. fletcher का केस। अगले लेक्चर में हम, अ, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के इसेंशियल्स डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद कर, उम्मीद करता हूं कि ये, अ, लेक्चर आपको समझ में आया होगा, ये केस आपको समझ में आई होगी। अगर समझ में आई तो इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you, thank you very much.